Hello dear children, today we are going to solve practice set 8.3 class 8 maths. Question number 5, construct quadrilateral BARC such that length of BA equal to length of BC equal to 4.2 centimeter, length of AC equal to 6.0 centimeter, length of AR equal to length of CR equal to 5.6 centimeter. अभी यहाँ पे जो लेंथ दी गई है Quadrilateral की उसका डिस्टेंस दिया गया है। अभी हमें एक Quadrilateral कंस्ट्रक्ट करना है। अभी यहाँ पे ये डिस्टेंस दिया गया है तो फर्स्टली क्या करेंगे हम, एक रफ फिगर ड्रॉ करेंगे और उसके बाद फेयर फिगर ड्रॉ कर लेते हैं। अभी देखो यहाँ पे जो Quadrilateral है यहाँ पे ए आर और सी आर की लेंथ दी गई है 5.6 सेंटीमीटर। तो फर्स्टली यहाँ पे 5.6 सेंटीमीटर की हम ड्रॉ करेंगे लेंथ, लेकिन यहाँ पे रफ फिगर ड्रॉ कर रहे हैं इसलिए यहाँ पे कोई भी मेजरमेंट लेना नहीं है, ओनली अंदाजे से यहाँ पे 5.6 सेंटीमीटर हमने ड्रॉ किया है। यहाँ तक लेना है थोड़ा 5.6 सेंटीमीटर। यहाँ पे ये बन गया ए आर, कितने सेंटीमीटर की, 5.6 सेंटीमीटर की। उसके बाद यहाँ पे ए आर हमने ड्रॉ कर लिया। उसके बाद ए सी दिया गया है 6.0 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे ए सी क्या है, डायगोनल है, तो इस प्रकार से ये डायगोनल बन जाएगा 6 सेंटीमीटर का, ये बन गया डायगोनल। यहाँ पे ये है 6.0 सेंटीमीटर, यहाँ पे हमें पॉइंट सी मिल जाएगा और सी आर की जो लेंथ है वो दी गई है 5.6 सेंटीमीटर। फिर से इसको ज्वाइन कर लेना है पॉइंट सी और पॉइंट are को, ये डिस्टेंस है 5.6 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे मिल गया हमें 5.6 सेंटीमीटर। अभी यहाँ पे हमें ए आर और सी तीनों पॉइंट मिल गए। अभी हमें ओनली बी पॉइंट बाकी है। अभी यहाँ पे बी ए और बी सी का डिस्टेंस दिया है 4.2 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे हमें पॉइंट बी मिल जाएगा। बी ए का डिस्टेंस कितना है 4.2, तो यहाँ पे इस प्रकार से ये 4.2 डिस्टेंस हम ड्रॉ करेंगे। यहाँ पे हमें पॉइंट बी मिल जाएगा। ये डिस्टेंस कितना है 4.2 सेंटीमीटर और बी सी का भी डिस्टेंस कितना है 4.2 सेंटीमीटर, तो इसको भी इस प्रकार से ज्वाइन कर देना है। ये डिस्टेंस भी कितना है तो 4.2 सेंटीमीटर। इस प्रकार से हमने एक रफ डायग्राम ड्रॉ किया है। यहाँ पे कोई भी मेजरमेंट लिया नहीं है। अभी हम जो डायग्राम ड्रॉ करने वाले हैं फेयर फिगर, उसमें हम ऑल जो यहाँ पे डिस्टेंस दिया गया है उसका मेजरमेंट एक्यूरेटली लेने वाले हैं और उसके बाद उसको ड्रॉ करेंगे। फर्स्टली यहाँ पे दिया गया है ए आर का डिस्टेंस दैट इज 5.6 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे इस प्रकार से 5.6 सेंटीमीटर ड्रॉ करना है। तो फर्स्टली यहाँ पे जीरो से स्टार्ट करेंगे, यहाँ पे रखना है और 5.6 सेंटीमीटर है, 5 है, उसके बाद 5.5 और ये 5.6 बन गया।
इस प्रकार से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेनी है। यहाँ पे इसको लेबल कर देते हैं, ये बन गया ए आर। कितने सेंटीमीटर का है? तो 5.6 सेंटीमीटर का है। उसके बाद क्या करना है, हमें डायगोनल ड्रॉ करना है। तो डायगोनल यहाँ पे कितना दिया गया है, 6 सेंटीमीटर का। तो स्केल लेनी है और यहाँ पे कंपास में हमें 6 सेंटीमीटर का डिस्टेंस ले लेना है। इस प्रकार से 6 सेंटीमीटर का डिस्टेंस लेने के बाद पॉइंट ए पे रखना है और इस प्रकार से एक आर्क लगा देना है। ये आर्क लग जाने के बाद क्या करना है, हमें सी आर ड्रॉ करना है। सी आर की लेंथ कितनी है, 5.6 सेंटीमीटर है। तो यहाँ पे फिर से हमें 5.6 सेंटीमीटर डिस्टेंस लेना है। इस प्रकार से एक्यूरेटली लेना है 5.6 सेंटीमीटर। इस प्रकार से 5.6 सेंटीमीटर ले लिया। अभी ये लेने के बाद यहाँ पे पॉइंट are पे रखना है और ये जो फर्स्ट आर्क निकाल निकाला था उसको इंटरसेक्ट करने वाला सेकंड आर्क निकाल लिया। अभी यहाँ पे हमें जो पॉइंट मिल गया, ये जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट मिल गया हमें, ये ये पॉइंट है पॉइंट सी। अभी क्या करना है, पॉइंट सी और पॉइंट are दोनों को करना है ज्वाइन। इस प्रकार से ज्वाइन कर लिया। उसके बाद पॉइंट ए और पॉइंट सी भी ज्वाइन कर लेना है। ये हो जाने के बाद हमें क्या करना है, ए बी ड्रॉ करनी है। ए बी कितनी लेंथ है, ए बी की लेंथ है 4.2 सेंटीमीटर। तो फिर से क्या करना है हमें, यहाँ पे इस प्रकार से स्केल में 4.2 सेंटीमीटर का डिस्टेंस लेना है, जीरो पे रखना है और 4.2 सेंटीमीटर का डिस्टेंस इस प्रकार से कंपास में लेना है। ये बन गया 4.2 सेंटीमीटर का डिस्टेंस। अभी पॉइंट ए पे रखना है कंपास और इस प्रकार से एक आर्क लगा देना है। ये लगाया आर्क। अभी ये जो 4.2 सेंटीमीटर का डिस्टेंस है यही कंपास में रहने देना है और बीसी जो है उसका डिस्टेंस भी कितना है 4.2, तो यहाँ पे पॉइंट सी पे रखना है और फिर से इस प्रकार से आर्क लगा देना है। वही डिस्टेंस रहने देना है क्योंकि वही डिस्टेंस 4.2 है। अभी यहाँ पे ये जो पॉइंट मिल गया इंटरसेक्टिंग पॉइंट, वो है पॉइंट बी। अभी पॉइंट बी और पॉइंट सी दोनों को भी ज्वाइन कर लेना है। उसी प्रकार से पॉइंट बी और पॉइंट ए को भी ज्वाइन कर लेना है। इस प्रकार से हमने इसको ज्वाइन कर लिया और पॉइंट बी और पॉइंट सी को भी हमें ज्वाइन कर लेना है। अभी यहाँ इस प्रकार से हमने ज्वाइन कर लिया। अभी यहाँ पे जो डिस्टेंस था वो था 4.2 सेंटीमीटर, बीसी का जो डिस्टेंस है वो है 4.2 सेंटीमीटर, सीआर का डिस्टेंस कितना है 5.6 सेंटीमीटर और ये जो डायगोनल था उसका डिस्टेंस था 6.0 सेंटीमीटर। इस प्रकार से ये quadrilateral B A R C हमने ड्रॉ कर लिया। इस प्रकार से आज हमने practice set 8.3 इसमें से Question No 5 completely solve किया है। आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना है। वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले। Thanks for watching this video.